दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crick Bolly पर, जहां दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं आज ही के दिन 7 जुलाई को अलग-अलग सालों में रिलीज हुई चार बड़ी फिल्मों के बारे में। मिथुन चक्रवर्ती की आखिरी गुलाम, सनी देओल और नसीरुद्दीन शाह की त्रिदेव और बॉबी देओल की बिच्छू, और इसी के साथ साथ हम बात करेंगे श्रीदेवी जी की साल 2017 में रिलीज हुई mom फिल्म के बारे में। ये चारों ही फिल्में 7 जुलाई को आज ही के दिन रिलीज हुई थी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं फिल्म आखिरी गुलाम की। तो ये फिल्म रिलीज हुई थी 7 जुलाई 1989 में। मिथुन चक्रवर्ती, राज बब्बर और सोनम इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था शिबू मित्रा ने और तकरीबन 1.5 करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर 1 करोड़ 25 लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में 2.5 करोड़ रुपए कमाए थे। और ये एक एक्शन ड्रामा फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी। अब अगर बात करें त्रिदेव की, तो आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं कि त्रिदेव फिल्म भी साल 1989 में 7 जुलाई को रिलीज हुई थी, यानी कि त्रिदेव और आखिरी गुलाम में क्लैश हुआ था। त्रिदेव फिल्म में हमें नजर आए थे जैकी श्रॉफ, नसीरुद्दीन शाह, सनी देओल, माधुरी दीक्षित और सोनम। फिल्म को डायरेक्ट किया था राजीव रॉय ने और प्रोड्यूस किया था इस फिल्म को गुलशन रॉय ने। तकरीबन 3 करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर 8.5 करोड़ रुपए की शानदार कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में 17 करोड़ रुपए कमाए थे। और ये एक एक्शन क्राइम ड्रामा फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। अब अगर बात की जाए बिच्छू फ़िल्म की, तो ये फिल्म रिलीज हुई थी 7 जुलाई साल 2000 में। फिल्म में नजर आए थे बॉबी देओल, रानी मुखर्जी और आशीष विद्यार्थी। फिल्म को डायरेक्ट किया था गुड्डू धनवा ने और प्रोड्यूस किया था इस फिल्म को दिलीप शुक्ला ने। तकरीबन 7 करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर 10.5 करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में 17 करोड़ रुपए कमाए थे। और ये एक एक्शन क्राइम थ्रिलर फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। अब अगर बात करें mom फिल्म की, तो ये फिल्म रिलीज हुई थी 7 जुलाई साल 2017 में। श्रीदेवी, नवाजुद्दीन सिद्दीकी और अक्षय खन्ना इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था रवि उदयवार ने और प्रोड्यूस किया था इस फिल्म को सुनील मानचंदा ने। तकरीबन 35 करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर 38 करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में 65 करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एवरेज साबित हुई थी। तो दोस्तों ये थी अलग-अलग सालों में 7 जुलाई को रिलीज हुई फिल्में। आपको इन चारों फिल्मों में कौन सी फिल्म सबसे ज्यादा अच्छी लगती है कमेंट में जरूर बताइएगा।